हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Rohini classes में। तो आज हम क्लास टेंथ की NCERT HISTORY का CHAPTER-2 का अगला पार्ट देखने जाने जा रहे हैं, यानी कि PART-4 देखेंगे हम। जैसा कि आपको मैंने पिछले पार्ट में बताया था कि असहयोग आंदोलन जो है हिंसा का रूप ले ले रहा था, तो इस वजह से गांधी जी को ये आंदोलन वापस लेना पड़ा। और अब हम बात करेंगे सविनय अवज्ञा आंदोलन, यानी कि किस प्रकार सविनय अवज्ञा की रूपरेखा तैयार हुई और फिर जाके 6 अप्रैल 1930 को सविनय अवज्ञा आंदोलन जो है स्टार्ट हुआ। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सविनय अवज्ञा की ओर, जैसा कि आप सभी को पता है कि फरवरी 1922 में चौरी चौरा कांड हुआ था। चौरी चौरा जो कि कहाँ है? गोरखपुर में है, ठीक है। पुलिस स्टेशन में जो है कुछ पुलिस वाले उसको मार दिया गया था, हिंसा फैली थी। तो 1922 में महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन वापस लेने का फैसला कर लिया। उनको ये लगता था कि आंदोलन जो है हिंसक होता जा रहा है और सत्याग्रहियों को जो है व्यापक प्रशिक्षण की ज़रूरत है, ठीक है। कांग्रेस के कुछ नेता इस तरह के जन संघर्षों से थक चुके थे। वे जो है 1919 के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के तहत गठित की गई प्रांतीय परिषदों के चुनाव में हिस्सा लेना चाहते थे। अब उनको ये लगता था कि परिषद में रहते हुए ही जो है वो ब्रिटिश नीतियों का विरोध करना, सुधारों की वकालत करना और यह भी दिखाना महत्वपूर्ण है कि ये परिषदें जो हैं लोकतांत्रिक संस्था नहीं है। इनमें से थे सी आर दास और मोतीलाल नेहरू। इन्होंने परिषद राजनीति में वापस लौटने के लिए कांग्रेस के भीतर ही क्या कर लिया, स्वराज पार्टी का गठन कर डाला। और जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस जैसे जो युवा नेता थे, ज़्यादा उग्र जन आंदोलन और पूर्ण स्वतंत्रता के लिए जो है दबाव बनाए हुए थे, ठीक है। तो आंतरिक बहस और असहमति का माहौल बना हुआ था, जिन्होंने 20 के दशक के आखिरी सालों में भारतीय राजनीति की रूपरेखा एक बार फिर से बदल डाली। अब पहला तो ये था कि विश्वव्यापी आर्थिक मंदी का जो है असर था। अब ये देखिए, 1926 से कृषि उत्पादों की कीमतें जो हैं गिरने लगी थी और 1930 के बाद तो पूरी तरीके से जो है वो धराशायी हो चुकी थी। अब कृषि उत्पादों की मांग इतनी गिर गई, निर्यात कम होने लगा, तो किसानों को अपनी उपज जो है ना बेचना और लगान चुकाना भी भारी पड़ने लग गया। और 1930 तक ग्रामीण इलाके जो थे भारी उथल-पुथल से गुजर रहे थे। अब इसी पृष्ठभूमि में ब्रिटेन की एक नई टोरी सरकार ने सर जॉन साइमन के नेतृत्व में एक वैधानिक आयोग गठन करे, जिसे साइमन आयोग के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो राष्ट्रव्यापी आंदोलन के जवाब में ना गठित किए गए इस आयोग को भारत में संवैधानिक व्यवस्था की कार्यशैली का अध्ययन करना था और उसके बारे में सुझाव देने थे। और इस आयोग में ना एक भी भारतीय सदस्य नहीं थे और सारे अंग्रेज थे इसमें। और अब हो, अब शुरू होगा विरोध।
भाई एक भी जब भारत भारत के लिए नीति बना रहे हो और एक भी भारतीय सदस्य को नहीं रख रहे हो तो विरोध होना तो लाजमी है, ठीक है। अब आप ये देखिए कि साइमन कमीशन के खिलाफ शांतिपूर्ण प्रदर्शन के दौरान ना पुलिस ने लाला लाजपत राय पर हमला किया और प्रदर्शन के दौरान जो है मिले गहरे जख्मों के कारण उन्होंने अपना जो है दम तोड़ दिया, है ना। आगे देखिए 1928 में क्या हुआ, जब सर जॉन साइमन जो है भारत पहुंचा तो उसका स्वागत साइमन कमीशन वापस जाओ, साइमन कमीशन गो बैक के नारों से किया गया। कांग्रेस और मुस्लिम जो लीग की सभी पार्टियां थीं इन्होंने प्रदर्शन में हिस्सा लिया और इस विरोध को शांत करने के लिए वायसराय जो लॉर्ड इरविन थे इन्होंने अक्टूबर 1929 में भारत के लिए डोमिनियन स्टेटस की जो है गोलमोल सा ऐलान कर दिया। अब इन्होंने इस बारे में कोई समय सीमा नहीं बताई, उन्होंने सिर्फ इतना कहा कि भावी संविधान के बारे में चर्चा करने के लिए गोलमेज सम्मेलन आयोजित किया जाएगा। अब इस प्रस्ताव से क्या हुआ कि कांग्रेस के नेता संतुष्ट नहीं थे, ठीक है, और जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस के नेतृत्व में ना कांग्रेस का तेज तर्रार खेमा जो है आक्रामक तेवर अपनाने लग गया। अब देखिए ये जो है इलाहाबाद में कांग्रेस नेताओं की बैठक हो रही है 1931 में, है ना, और इसमें जो है महात्मा गांधी आपको दिख रहे हैं, सरदार वल्लभ भाई पटेल दिख रहे हैं, जवाहरलाल नेहरू सबसे दाएं हैं, है ना, तो ये चीज़ है। तो आक्रामक रवैया अपनाने लग गए। अब उदारवादी और उग्रवादी खेमा जो है अपने अपने तरीके से डोमिनियन स्टेट के भीतर ही जो है संवैधानिक व्यवस्था के पक्ष में थे, लेकिन इस खेमे का प्रभाव जो था ना वो घटता जा रहा था। अब आप ये देख लीजिए, दिसंबर 1929 में जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की मांग जो थी औपचारिक रूप से मान लिया गया। अब ये तय किया गया कि 26 जनवरी 1930 को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया जाएगा और उस दिन लोग पूर्ण स्वराज्य के लिए संघर्ष की शपथ लेंगे। और इस उत्सव की ओर ना बहुत कम ही लोगों ने ध्यान दिया और अब जो है स्वतंत्रता के इस अमूर्त विचार को रोज़मर्रा जिंदगी के जो है ठोस मुद्दों से जोड़ने के लिए महात्मा गांधी को कोई और रास्ता ढूंढना था। एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि पूर्ण स्वराज की घोषणा कब हुई, तो ये हुई 26 जनवरी 1930। अब ये देखिए क्या शपथ क्या थी। हमारा विश्वास है कि किसी भी समाज की तरह भारतीय जनता का भी यह अहरणीय, ठीक है, अधिकार है, यानी कि जिसका हरण नहीं किया जा सकता उसे अहरणीय कहते हैं, ठीक है, कि उन्हें आज़ादी मिले, अपनी मेहनत का फल मिले, जीवन की सभी आवश्यकताएं पूरी हों, जिससे उन्हें आगे बढ़ने की परिपूर्ण अवसर मिले। हमारा यह भी विश्वास है कि यदि कोई भी सरकार अपनी जनता को इन अधिकारों से वंचित रखती है और दबाती है तो जनता को भी सरकार को बदलने या उसे समूल समाप्त करने का अधिकार है। भारत में ब्रिटानी सरकार ने न केवल भारतीय जनता को स्वतंत्रता से वंचित किया है, बल्कि उसने जनता का शोषण किया है और देश को आर्थिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक, आध्यात्मिक स्तर पर नष्ट कर दिया है। और इसलिए हमारा विश्वास है कि भारत को अनिवार्य रूप से ब्रिटेन के साथ अपने सभी संबंधों को समाप्त करके पूर्ण स्वराज्य प्राप्त करना चाहिए। अब बात आती है नमक यात्रा और सविनय अवज्ञा आंदोलन। थोड़ा सा मैं इसका खाका बता दूं, फिर हम आगे बढ़ते हैं बुक की तरफ, ठीक है। देखिए मुझे जब ऐसा महसूस होता है कि मुझे बुक से बाहर की चीज़ें थोड़ी सी बतानी चाहिए आपको, तभी मैं बताती हूँ, अदरवाइज़ NCERT अपने आप में परिपूर्ण है। एक भी एक भी टर्म इससे बाहर नहीं जाने वाला है, इसमें सारी चीज़ें इंक्लूडेड हैं। देखिए, ब्रिटिश साम्राज्यवाद के विरुद्ध जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा चलाया जाने वाला ये क्या है, जन आंदोलन। कब स्टार्ट हुआ? 6 अप्रैल 1930 को। इसका उद्देश्य क्या था? इसका उद्देश्य ये था कि कुछ विशिष्ट प्रकार के गैर कानूनी कार्य जो है सामूहिक रूप से करके ब्रिटिश सरकार को झुका देना। इस ये जो आंदोलन था इसका प्रभाव ये हुआ कि ब्रिटिश सरकार ने आंदोलन को दबाने के लिए सख्त कदम उठाए। गांधी जी सहित अनेक कांग्रेसी नेताओं और उनके समर्थकों को जेल में डाल दिया। आंदोलनकारियों और सरकारी सिपाहियों के बीच जगह-जगह जबरदस्त जो है संघर्ष कराए, ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। अब देखिए, जब ये सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया गया तो ब्रिटिश साम्राज्य के विरुद्ध भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा ना चलाए गए जन आंदोलन जो में से ये एक था, है ना। तो 1929 तक भारत के ब्रिटेन के इरादे पर शक होने लगा कि औपनिवेशिक स्वराज्य प्रदान करने की अपनी घोषणा पर अमल करेगा भी कि नहीं करेगा। तो भाई हमें आंदोलन तो करना ही करना है ना। तो अब देश को एकजुट होने की आवश्यकता थी और देश को एकजुट करने के लिए महात्मा गांधी को ना नमक एक शक्तिशाली प्रतीक दिखाई दिया। उस समय क्या होता था कि नमक पे सिर्फ और सिर्फ सरकार का हक था। भाई नमक पे तो नॉर्मल इंसान का भी हक होना चाहिए ना। तो नमक बनाकर नमक कानून तोड़ा गया। किस प्रकार तोड़ा गया इसे हम अभी आगे देखते हैं। 31 जनवरी 1930 को उन्होंने वायसराय इरविन को एक खत लिखा। अब इस खत में उन्होंने मांगे की, कितनी मांगे? 11 मांगे का उल्लेख किया। अब इनमें से कुछ तो सामान्य मांगे थी, जबकि कुछ मांगे जी थे जो मांगे थी उद्योगपतियों से लेकर किसानों तक विभिन्न तबकों से जुड़ी हुई थी। और गांधी जी जो थे ना, इन मांगों के जरिए समाज के सभी तबकों, तब सभी वर्गों को अपने साथ क्या करना चाहते थे, जोड़ना चाहते थे, ताकि सभी उनके अभियान में क्या हो, शामिल हो सकें।
अब इनमें सबसे महत्वपूर्ण मांग क्या थी? नमक कर को खत्म करने के बारे में थी। नमक का तो अमीर गरीब सभी इस्तेमाल करते थे ना, ये भोजन का एक अभिन्न हिस्सा है। आप ये सोचो कि किसी दिन भोजन में नमक ना हो, है ना, तो कैसा लगेगा। तो नमक पे सभी अमीरों और गरीबों सभी का अधिकार है, और इसलिए नमक पर कर और उसके उत्पादन पर सरकारी इजारेदारी को महात्मा गांधी ने ब्रिटिश शासन का सबसे दमनकारी पहलू जो है वो बताया। अब महात्मा गांधी ने इस पत्र के जरिए एक अल्टीमेटम ब्रिटिशर्स को दे दिया था, चेतावनी दे दी थी। उन्होंने लिखा था अगर 11 मार्च तक 11 मार्च तक अगर उनकी मांगे नहीं मानी गई तो कांग्रेस जो है सविनय अवज्ञा यानी कि CIVIL DISOBEDIENCE जो है मूवमेंट छेड़ देगी। इरविन झुकने को तैयार नहीं था। एज यूजुअल बात है, अंग्रेजों की पुरानी ही नीति, वो कभी मतलब नॉर्मली तरीके से झुकने को रेडी ही नहीं होती थी। तो इसके परिणाम स्वरूप गांधी जी को क्या करना पड़ा, अपने 78 विश्वस्त जो है वॉलंटियर के साथ नमक यात्रा शुरू कर दी। अब ये जो यात्रा थी ये साबरमती में, ये स्टार्ट कब हुई ये भी आप जान लीजिए, 12 मार्च, 11 मार्च तक तो अल्टीमेटम दे के रखा था, ठीक है, 11 मार्च तक जो है अल्टीमेटम दे के रखा गया था और 12 मार्च से जो है शुरू हो गया। तो क्या हुआ, यह यात्रा साबरमती से, साबरमती में गांधी जी के आश्रम से 240 किलोमीटर दूर दांडी नामक गुजराती तटीय कस्बे में जाकर खत्म होनी थी। गांधी जी की टोली ने जो है 21 दिन तक हर रोज लगभग 10 मील का सफर तय किया और गांधी जी यहाँ जहाँ भी रुकते हजारों लोग उन्हें सुनने आते। इन सभाओं में गांधी जी स्वराज का अर्थ स्पष्ट किया और ये आह्वान किया कि लोग अंग्रेजों की शांतिपूर्वक अवज्ञा करें, यानी अंग्रेजों का कहा ना माने। 6 अप्रैल को 12 मार्च से चले और 6 अप्रैल 1930 को वो कहाँ पहुँचे, दांडी पहुँचे और उन्होंने समुद्र का पानी उबालकर नमक बनाना शुरू कर दिया और यह कानून का उल्लंघन था, है ना। और यहीं से ना सविनय अवज्ञा आन्दोलन शुरू होता है, ठीक है। और जैसा कि मैंने आपको बताया अभी कि 6 अप्रैल 1930 को जो है, अ, सविनय अवज्ञा आन्दोलन शुरू हुआ और ये आंदोलन जो था ना असहयोग आंदोलन के मुकाबले किस तरह अलग था। इस जो है बार लोगों को ना न केवल अंग्रेजों का सहयोग ना करने के लिए बल्कि औपनिवेशिक कानून का उल्लंघन करने के लिए भी आह्वान किया गया, है ना। ये चीज़ याद रखेंगे, एग्जाम में पूछा भी जा सकता है कि सविनय आंदोलन जो था वो असहयोग आंदोलन से किस प्रकार भिन्न था। उसमें तो था कि अ-, असहयोग यानी कि सहयोग ना करना, लेकिन इसमें जो है औपनिवेशिक कानूनों का उल्लंघन करने का भी आह्वान किया गया। अब देश के विभिन्न भागों में जो है तो ये देखिए बहुत सुंदर चित्रांकन किया गया है नमक कानून को तोड़ने, जो गांधी जी पदयात्रा जो कर रहे हैं, है ना, तो बहुत सुंदर है। तो लो हजारों लोगों में नमक कानून तोड़ा और सरकारी नमक जो है कारखानों के सामने प्रदर्शन किए। आंदोलन फैला तो विदेशी कपड़ों का बहिष्कार किया जाने लगा, शराब की दुकानों पर पिकेटिंग जो है होने लग गई, है ना, और जो है किसानों ने लगान और चौ-, चौकीदारी कर चुकाने से इनकार कर दिया। गांवों में तैनात जो कर्मचारी थे इस्तीफे देने लगे और बहुत सारे स्थानों पर ना जंगलों में रहने वाले वन कानूनों का उल्लंघन करने लगे। वे लकड़ी बीनने लगे, मवेशियों को चराने के लिए आरक्षित वनों में घुसने लग गए। इसके बाद क्या होता है देखिए, बहुत इंटरेस्टिंग है। अब इन घटनाओं से चिंतित जो औपनिवेशिक सरकार थी, यानी कि अंग्रेजी सरकार थी, दमन की नीति अपनाती थी। हमेशा जब भी इनको डर सताता था ना तो ये दमन की नीति अपनाने लग जाती थी। अब कांग्रेसी नेताओं को ये जो है गिरफ्तार करने लगी। बहुत सारे स्थानों पर हिंसक टकराव हुए। अप्रैल 1930 में जब महात्मा गांधी के समर्पित साथी अब्दुल गफ्फार खां को गिरफ्तार किया गया ना, तो गुस्साई भीड़ जो है सशस्त्र बख्तरबंद गाड़ियों और पुलिसों की गोलियों का सामना करते हुए सड़क पर उतर आई और बहुत सारे लोग मारे गए गाइस। महीने भर बाद जब महात्मा गांधी को भी गिरफ्तार कर लिया ना, तो शोलापुर के औद्योगिक मजदूरों ने अंग्रेजी शासन का जो है प्रतीक पुलिस चौकियों, नगरपालिका भवनों, है ना, और अदालतों, रेलवे स्टेशनों में हमले शुरू कर दिए और भयभीत सरकार ने जो है निर्मम दमन का रास्ता अपनाया। यही तो अपनाती थी वो। शांतिपूर्ण सत्याग्रहों पर हमले किए गए, औरतों और बच्चों को मारा पीटा गया, लगभग एक लाख लोग गिरफ्तार कर लिए गए। अब महात्मा गांधी ने एक बार फिर आंदोलन वापस ले लिया। भाई जहां भी अहिंसा का मार्ग वो अपनाए थे और जहां भी लगता कि हिंसा अब ज़्यादा बढ़ रही है तो वो अपना आंदोलन वापस ले लेते। 5 मार्च 1931, ध्यान रखेंगे, 5 मार्च 1931 को उन्होंने इरविन के साथ एक समझौते पर दस्तखत कर दिए और इस गांधी इरविन समझौते के जरिए जो है गांधी ने दिल्ली में होने वाले दूसरे गोलमेज सम्मेलन का हिस्सा लेने पर अपनी सहमति व्यक्त कर दी और 5 मार्च 1931 को ही गांधी इरविन पैक्ट के नाम से जाना जाता है। अब यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट टर्म आया है गोलमेज सम्मेलन दूसरा, है ना। तो अब आपको ये लग रहा होगा कि मैम पहला कब हुआ। देखिए पहला गोलमेज सम्मेलन जो है नवंबर 1930 में हुआ। फर्स्ट गोलमेज सम्मेलन जो है नवंबर 1930 को हुआ, ठीक है। अब जिसमें जो है देश के प्रमुख नेता शामिल नहीं हुए और इसी कारण जो है ये बैठक जो थी ना निरर्थक साबित हुई, इसीलिए इसका नाम नहीं लिया गया। तो ये जो बैठक है ये जॉर्ज पंचम ने 12 नवंबर, नोट डाउन कर लीजिएगा आप लोग, जॉर्ज पंचम ने 12 नवंबर 1930 को प्रारंभ किया और इसकी अध्यक्षता, बहुत इंपॉर्टेंट मैं चीज बता रही हूँ, इसकी अध्यक्षता ब्रिटेन के प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनाल्ड, है ना, रैमजे मैकडोनाल्ड ने की। और तीन ब्रिटिश राजनीतिक दलों का जो ये प्रतिनिधित्व 16 प्रतिनिधियों द्वारा किया गया। अब जनवरी में जो है, जैसे कि आपको पता है कि गांधी जी को जो है जेल में डाल दिया गया था, तो जनवरी 1931 में गांधी जी को जेल से रिहा किया गया, ठीक है। और उसके अगले महीने ही वायसराय के साथ उनकी लंबी बैठक, जिसे मैंने बताया अभी आपको कि दूसरा गोलमेज सम्मेलन भी हुआ और इसे गांधी इरविन पैक्ट के नाम से भी जाना जाता है। तो ये जो दूसरा गोलमेज सम्मेलन था ना, ये लंदन में आयोजित हुआ। कहाँ आयोजित हुआ? लंदन में आयोजित हुआ, ठीक है। और इसमें गांधी जी कांग्रेस का नेतृत्व कह रहे, कर रहे थे। गांधी जी का ये कहना था कि उनकी पार्टी पूरे भारत का प्रतिनिधित्व करती है। अब इस दावे को तीन पार्टियों ने चुनौती दे दी। पहला, मुस्लिम लीग का कहना यह था कि वो मुस्लिम अल्पसंख्यकों के हित में काम करती है। राजा रजवाड़ों का दावा ये था कि कांग्रेस का उनके नियंत्रण वाले भूभाग पर कोई अधिकार नहीं। और तीसरी चुनौती तेज तर्रार वकीलों और विचारक बी आर अंबेडकर की तरफ से थी, जिनका कहना यह था कि गांधी जी और कांग्रेस पार्टी निचली जातियों का प्रतिनिधित्व जो है जो नहीं करती। अब लंदन में हुआ ये सम्मेलन किसी नतीजे पर पहुंच ही नहीं पाया और इसलिए गांधी जी को खाली हाथ लौटना पड़ा। और भारत लौटने पर उन्होंने सविनय अवज्ञा आंदोलन जो है वो शुरू किया, ठीक है। और यही मैं थोड़ा सा आपको तीसरे गोलमेज सम्मेलन के बारे में भी बता दूं, तो ये सम्मेलन जो है 17 नवंबर 1932 को हुआ। कब हुआ? 17 नवंबर 1932 को हुआ तीसरा गोलमेज सम्मेलन। आगे तो हम देखेंगे ही, जब पहला बात कर रहे हैं, दूसरा बात कर रहे हैं, तो तीसरे की भी बात कर ही लेते हैं, है ना। इसमें जो है 46 प्रतिनिधियों ने सम्मेलन में भाग लिया। क्यों? क्योंकि अधिकतर मुख्य भारतीय राजनीतिक जो है प्रमुख इस सम्मेलन में मौजूद नहीं थे। ब्रिटेन की लेबर पार्टी और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो है इस सत्र में लेने के लिए, भाग लेने के लिए इनकार कर दिए, है ना। आगे बढ़ते हैं। अब हमने ये देख लिया कि गोलमेज सम्मेलन का जो है कांग्रेस बहिष्कार कर चुकी थी। अब इसके बदले सरकार जो है राजनीतिक कैदियों को रिहा करने पर राजी हो गई। दिसंबर 1931 में सम्मेलन के लिए गांधी जी लंदन गए और यह वार्ता जो है बीच में ही टूट गई। मैंने आपको बताया कि क्यूटीटी, और उन्हें जो है निराश होकर वापस लौटना पड़ा। अब यहाँ आकर उन्होंने ये पाया कि सरकार ने नए सिरे से दमन शुरू कर दिया। गफ्फार खां और जवाहरलाल नेहरू दोनों जेल में थे। कांग्रेस को गैर कानूनी घोषित कर दिया गया था। सभाओं, प्रदर्शनों, बहिष्कार जैसी गतिविधियों को रोकने के लिए सख्त कदम उठाए जा रहे थे। भारी आशंकाओं के बीच महात्मा गांधी ने जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन दोबारा शुरू कर दिया।
साल भर तक ये आंदोलन चला, लेकिन अंततः 1934 जो है आते आते इसकी मंदी पड़ने लग गई। और लोगों ने आंदोलन को कैसे लिया, क्या परिणाम निकला सविनय अवज्ञा आंदोलन का, इसको तो हम अगले पार्ट में देखेंगे। अभी हम इस बारे में थोड़ा सा रिकॉल कर लेते हैं कि हमने आज क्या-क्या देखा। सबसे पहली चीज़, 1930 में महात्मा गांधी के नेतृत्व में सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू हुआ, जिसका प्रारंभ किसने किया? गांधी गांधी जी ने। किसके माध्यम से? दांडी मार्च से। ठीक है, 12 मार्च 1930 को साबरमती आश्रम से गांधी जी और आश्रम के 78 अन्य सदस्यों ने दांडी अहमदाबाद से 241 मील दूर स्थित भारत के पश्चिमी घाट के तट पर एक गांव के लिए जो है पैदल यात्रा आरंभ कर दिए। कब पहुंचे वो दांडी? 6 अप्रैल 1930 को पहुंचे, जहां पर उन्होंने नमक बनाकर नमक कानून तोड़ा। और उस समय किसी के द्वारा नमक बनाना गैर कानूनी था। क्यों? क्योंकि सरकार का इसका जो है इस, इस पे जो है एकाधिकार था। और गांधी जी ने समुद्री जल के वाष्पीकरण से बने नमक को मुट्ठी में उठाकर सरकार की अवज्ञा की, डिसओबीडी डिसओबीडियंस किया, है ना। और नमक कानून की अवज्ञा के साथ ही पूरे देश में सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू हो गया। ठीक है, सरकार दमन पे उतारू हो गए। सरकार द्वारा बर्बरतापूर्ण किए गए लाठीचार्ज में 300 से अधिक लोग घायल हो गए, दो लोगों की मौत हो गई। धरना, हड़ताल, विदेशी वस्त्रों का बहिष्कार किया गया और बाद में कर देने से भी मना कर दिया गया। ये सारी चीज़ें जो हैं हम आज इस वीडियो के माध्यम से देखे हैं। और अगले पार्ट में हम देखेंगे लोगों ने आंदोलन को कैसे लिया, सविनय अवज्ञा आंदोलन का क्या हुआ, इसके बारे में हम डिटेल वे में स्टडी करेंगे। तो कैसा लगा मेरा ये वीडियो जरूर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, कर लीजिए, कर लीजिए। मैं आपको कई बार बोलती हूँ लेकिन आप सब्सक्राइब नहीं करते हो। आप सब्सक्राइब कर लो, बेनिफिशियल है आपके लिए, ठीक है, क्योंकि मैं बहुत दिल से मन से पढ़ाती हूँ। अगर इसमें भी आपको अगर डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स हमेशा आपके लिए खुला हुआ है और सबके कमेंट के जवाब मिलेंगे, ये मेरा आपसे वादा है। तो गाइस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, बेल आइकन जो है दबा दीजिए ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाया करे, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much.